हेलो फ्रेंड्स गोड इबनिंग बेलकम बैक टू माई चैनल पिती मोटिवेशन व्लॉग में और गाइस हम आसा करते हैं कि हमारी सब ही मुख्य से भी काई बहुत ही अच्छी होंगी और अपने रिजल्ड का इंतिजार बहुत ही बेसबजी से कर रही होंगी और उसके साथ साथ वो सकरात्मक भी होंगी और अपनी पढ़ाई भी कर रही होंगे साथ साथ में क्योंकि मैंने अपने पिछले ब्लॉग वीडियो में भी बताया था कि देखिए आप पढ़ाई करते रहिए जिसका बहुत ज़्यादा नंबर है वो भी सेवर नहीं है कि सेलक्टी होगा और कम नंबर का तो कम हाई है तो प्लीज ज़्यादा हो कम हो नॉर्मल हो फिर भी आप पढ़ाई करते रहिए ये बहुत अच्छी बादा यूपी में वैसे भी कोई वेकंसी जल्दी कमप्लेट नहीं होती है तो आप प्लीज तयारी करते रहिए हो सकता इससे पहले कोई और जौब हम लोग सभी को मिल और आज हम बहुत ही सकारात्मक वीडियो के साथ आप लोग के सामने उपस्तित हुई हूँ और मैं बताऊंगी आज इस्टे का और मुकी सेविका से समद्धी सारे अपडेटेट न्यूज के बारे में मैं बताऊंगी तो गैस मैं अपने अपना एक पिछला ब्लॉग डाला था क्योंकि बहुत सारी गल्स का ये प्रॉब्लम है कि होम साइंस या सोसियोलोजी टू ये वाले लेंगे या पाइनल एर तक होंगे वही लेंगे या बीसी होम साइंस तो देखिए बहुत बड़ी गन्फ्यूजन है और आयो को ये चीज के लिए कर देनी चाहिए बट उन्होंने अब तक के लिए नहीं किया हुआ है तो मुकी सेविका बहनो मतलब मैं आपसे स्वा वाले भी माननी होंगे और अगर बाद में ले लिया जाए अगर बाद में नहीं माननी किया जाए और उस टाइम ना आप अपनी पढ़ाई भी छोड़ दें बिल्कुल उसी का इंतिजार करने लगें इधर भी पढ़ाई अपना छोड़ दें तो देखिए आप मुझे ही त कर देना चाहिए के लिए बट नहीं किया तो डीवी के टाइम के लिए होई जाएगा तो उसके लिए मैं स्वारी और अपनी सभी मुक्य से विका बेहनों से मैं एक बार स्वारी बोलना चाहूंगी और देखिए हमारा जो कोर्ण केस है वह हम लोगे 5 में ही फस्ला रहने वाला है और हम लोगे को बहुत ही कुस्त रहना क्योंकि थी प्रियास नहीं यह बहुत ही अच्छा रहा है मैंने पिछले 혼자 में बताया था कि देखे जब चीजें सभी अधिकारियों के संग्यान में हो जाती है तो कोड केस का जो फैसला है वो पच्छ में ही आएगा यह मैंने के लिए भी क्या था कि 99% के लिए है कि हम लोग के पच्छे में ही आएगा और योगिता की बात करें तो प्लीज आप लोग तो उसके बाद में हम लोग का फाइनल रिजल्ट भी आ जाएगा और यह न्यूज न बहुत ही अच्छी न्यूज थी क्योंकि जो ICDS विभाग के तरफ से फाइल भेजी जानी थी वो फाइल भी पहुंच गई तो कहीं न कहीं एक अच्छा रियेक्ट होगा तो हमें लगता इसकी हमारी मुकि सेविका बेहने तैयारी करती हैं कोई भी میरे वीडियो देखता हो अप बताना कि कि कशी सी तैयारी करते हूं और मैंने तो बता विद्ध करते हो और मैंने अपने पिछले वीडियो में यह भी बताया है की जो आयोक था वाइयोक का गठन हो चुका है तो पुमारी जो परिच्छा है वो भी लास्ट जून या फर्स्ट जुलाई के करीब में ही होगी तो प्लीज आप लोग पढ़ाई करते रहिए क्योंकि उधर भी देखे जिन्होंने फॉर्म फिल गया है तो उधर भी आप लोग मेहनत किये होंगे और मुखिसे का सेविका का स्लेबस और होम साइंस टीजीटी का स्लेबस तो सेम है हाला कि होम साइंस टीजीटी में बहुत सारे ब्रांच हैं और इसमें ज़्यादा ब्रांच नहीं थे बट हाँ और ये मतलब सेम ही है, रिजल्ट जतना भी था वो सेम ही था तो आप लोग तयारी मुखिसेविका का पेपर दिये होंगे तो भी करेंगे ही होंगे, वो चीज तो common हो गया और पहले से तो आप तयारी किये ही होंगे, तो प्लीज आप लोग प्रक्टिस सेट लगाय करिए और मुझे लगता है कि जिन बहनों का नंबर कम है उन्हें तो अपनी पढ़ाई में और फोकस करना चाहिए क्योंकि देखिए जब हम लोगों ने एक बार ठान लेया है कि अपने माता-पिता का सपना जरूर पूरा करेंगे तो ऐसे निरास बैटने से सपना बहन पूरा होने वाला नहीं है तो प्लीज आप पढ़ाई करते रहिए और बस मैं इस छोटे से वीडियो के साथ ही अपने वीडियो को इंड करती हूँ और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में और हम आसा करते हैं कि मेरी वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगे और अ दियर जरूर करिएगा बाई बाई वेन